9 अप्रैल से 17 अप्रैल 2024 नवरात्रि के 9 दिन भूल कर भी ना करें ये 9 काम। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे 9 अप्रैल 2024 से शुरू हो रही चैत्र नवरात्रि के दौरान शास्त्रों के अनुसार माँ दुर्गा की पूजा में ध्यान रखी जाने वाली कुछ विशेष बातों या व्रत के नियमों के बारे में।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में।
साल 2024 में चैत्र नवरात्रि 9 अप्रैल मंगलवार से शुरू हो रही है, जो कि 17 अप्रैल तक चलेंगी। इस साल नवरात्रि पूरे 9 दिनों की होंगी। 17 अप्रैल को रामनवमी मनाई जाएगी। 9 दिनों के इस पर्व में देवी माँ के 9 स्वरूपों की पूजा की जाएगी। ज्योतिष अनुसार इस साल चैत्र नवरात्रि पर विशेष ग्रहों की युति और कई शुभ योग बनने से नवरात्रि काफी फलदायी होंगी। धार्मिक मान्यता अनुसार किसी भी व्रत या पूजा पाठ का विशेष फल पाने के लिए कुछ नियमों का पालन आवश्यक माना गया है। आइए जानते हैं नवरात्रि के 9 दिनों के नियम क्या है। स्वच्छता बनाए रखें। शास्त्रों के अनुसार नवरात्रि में व्रतियों को प्रतिदिन सुबह स्नान करना चाहिए। साथ ही घर और पूजा स्थल की स्वच्छता का भी विशेष ख्याल रखना चाहिए। पूजा स्थल को रोजाना गंगा जल से पवित्र करने के बाद ही पूजा करें। इस दौरान माँ को लगाए जाने वाला भोग शुद्ध व सात्विक होना चाहिए। द्वार पर आए व्यक्ति को खाली ना लौटाएं। मान्यता है कि यदि नवरात्रि के 9 दिनों में अगर आपके द्वार पर कोई भी भिक्षु या जरूरतमंद व्यक्ति आए तो उसे खाली हाथ ना जाने दें, बल्कि अपने सामर्थ्य अनुसार उसे कुछ दान करना शुभ होता है। तामसिक भोजन से बचें। शास्त्रों की माने तो नवरात्रि के दौरान पूर्ण रूप से सात्विकता बनाए रखनी चाहिए। किसी भी तरह के तामसिक भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। विशेषकर जो लोग नवरात्रि व्रत रखते हैं उन्हें 9 दिनों तक घर में सात्विक भोजन बनाकर सात्विक भोजन ही ग्रहण करना चाहिए। घर को अकेला ना छोड़ें। नवरात्रि के 9 दिनों तक घर को बंद करके बाहर नहीं जाना चाहिए। बहुत से लोग नवरात्रि के 9 दिनों में न सिर्फ व्रत रखते हैं बल्कि अपने घर में कलश स्थापना, अखंड ज्योत और माता की चौकी का आयोजन भी करते हैं। जो लोग इस दौरान व्रत रखकर घर में अखंड ज्योत जलाते हैं, अखंड ज्योत की देखरेख के लिए किसी न किसी को घर में जरूर रुकना चाहिए। बाल या नाखून ना काटें। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार नवरात्रि के 9 दिनों में बाल, नाखून या दाढ़ी मूछ बनाना भी वर्जित माना गया है। ये सभी कार्य नवरात्रि शुरू होने से पहले या बाद में करने चाहिए। चमड़े की चीजों का प्रयोग ना करें। शास्त्रों की माने तो पूजा पाठ या किसी भी धर्म कर्म के कार्यों के दौरान चमड़े व चमड़े से बनी चीजों का प्रयोग वर्जित माना गया है। नवरात्रि के दौरान 9 दिनों में माँ की पूजा आराधना के समय जहाँ तक संभव हो चमड़े और चमड़े से बनी चीजों का प्रयोग करने से बचें। किसी का अपमान ना करें। शास्त्रों के अनुसार कभी भी किसी छोटे या बड़े का अपमान नहीं करना चाहिए। नवरात्रि के 9 दिनों तक अपने मन में किसी भी प्रकार का द्वेष न लाएं और मन वचन कर्म भी शुद्ध रखें। विशेषकर कन्याओं का दिल न दुखाएं, क्योंकि कन्याओं को माँ दुर्गा का ही रूप माना गया है। ब्रह्मचर्य का पालन करें। शास्त्रों के अनुसार नवरात्रि के दौरान विशेषकर व्रत करने वाले जातक को ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए और सभी प्रकार के तामसी भावों का त्याग करना चाहिए। इससे व्रत का पूर्ण फल प्राप्त होता है। घर में कलह ना करें। शास्त्रों के अनुसार नवरात्रि के दौरान घर का वातावरण शांत और भक्तिमय बनाकर रखना चाहिए। इस दौरान घर में अशांति ना होने दें। साथ ही व्रत करने वाले व्यक्ति को झूठ बोलने से बचना चाहिए और सत्य का पालन करना चाहिए।
फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियां पसंद आई हों तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।